हे फ्रेंड्स तो काफ़ी क्विक अपडेट में बात करते हैं मिशन इम्पॉसिबल डेड रेकनिंग के बॉक्स ऑफिस नंबर की, जिस नंबर से ये बात ऑफिशियली कंफर्म कर दी गई है कि ये फिल्म 541 मिलियन का बिजनेस करने के बावजूद भी बॉक्स ऑफिस पर 100 मिलियन का लॉस झेलने वाली है। अब ये वैरायटी वालों का अपडेट है, जिसमें हाँ इंडियाना जोन्स तो पूरी तरीके से फ्लॉप हो चुकी है और उसे भी हंड्रेड मिलियन का नुकसान हुआ है। लेकिन वही बात की जाए Mission Impossible Dead Reckoning part one की तो इस फिल्म को बनाने में टोटल तीन सौ मिलियन का खर्चा हुआ है, जिसमें हंड्रेड मिलियन इसके मार्केटिंग बजट में डाल दो तो चार सौ मिलियन के बजट के साथ इस फिल्म को बनाया गया था। बाकी टेक्निकल रन भी होता है, जिन सभी को मिलाकर के, जैसे कि मैंने कहा वैरायटी वाले की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इस फिल्म ने 100 मिलियन का लॉस झेला है और ऐसा ही लॉस वार्नर ब्रदर्स की तरफ से फ्लैश फिल्म को भी मिला है, क्योंकि इस फिल्म का भी बजट रीशूट्स के चलते कई सारी जो कॉन्ट्रोवर्सी चीजें, ये सारी की सारी जो चीजें हुई थी उसे मिलाकर के 300 मिलियन का है। उसके बाद मार्केटिंग बजट अगर उसमें ऐड कर दो तो फिल्म के बॉक्स ऑफिस नंबर कहीं से भी उस फिल्म को बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं करवाते, क्योंकि वो नंबर 268 मिलियन के है, यानी इस फिल्म को अच्छा खासा लॉस हुआ है। और ये भी कहा जा रहा है कि ये फिल्म अब ग्रीन लैंटर्न के बाद या फिर कहूँ उसे सीधे फर्स्ट पोजीशन से हटाते हुए अपनी जगह वहां पर कायम करती है। जैसी गलती मुझे नहीं लगता है कि अब आगे चलकर स्टूडियो करेगा। बाकी बात रही मिशन इम्पॉसिबल जैसी फिल्म की, जिसे हाँ आप लेकर के कंफ्यूज ही रहे होंगे कि इस फिल्म का पार्ट टू आगे चलकर बनेगा भी या नहीं, तो गेस what, वो फिल्म ऑलरेडी प्रोडक्शन में थी, बट एक्टर और राइटर स्ट्राइक के चलते फिलहाल तो थोड़ी देर के लिए रुक गई है, यानी कि कुछ महीने कुछ साल अगर स्ट्राइक जब तक चली तब तक। लेकिन वो चीजें जैसी ही हटती है तो उस फिल्म के बजट को काफी ज्यादा मैनेज कर कर कैसे ना कैसे कर कर उस पार्ट को खत्म किया जाएगा। और अभी के लिए तो स्टूडियो में बैठ करके यही सोचा जा रहा होगा कि उस फिल्म में फैंस को सेटिस्फाई करने के लिए कैसे और क्या अलग किया जाए, जो कि नो डाउट ये फिल्म अब भी करती है, लेकिन फिर भी ऐसी बड़ी से बड़ी फिल्मों को सोलो रिलीज ही करना चाहिए, यानी अच्छा खासा वीकेंड मिलना चाहिए, वरना कमाई कहीं ना कहीं बड़ी फिल्मों के रिलीज में दबकर रह जाती है, जिसका एग्जाम्पल मैं आपको already Mission Impossible Dead Reckoning film के नाम से लेकर के दे चुका हूँ। बाकी इंडियाना जोन्स पर तो मेरा गुस्सा मैंने रिव्यू में ऑलरेडी निकाला था कि कैसे एक आइकॉनिक लेजेंड को पीस ऑफ शिट बना दिया गया। डिज्नी वालों, ये सब तुम्हारी गलती है, जिन सब पर अब फिर क्या बनती है आपकी राय, जो कि आप मुझे कमेंट में लिख करके बता सकते हैं। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk extra channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में, टिल then bye.